Morning students, welcome to Raj Malhotra IAS YouTube channel. आज के इस सेशन में हम मैथ्स का जो सीसेट के एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट रहता है आपका मैथ्स का जो क्वेश्चन देखने वाले हैं वो परसेंटेज में हम जो Fractions पढ़ते हैं वह परसेंटेज में पूरा जो चैप्टर है वो आपका काफी बड़ा और काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आगे आपका सारा सिलेबस जो है परसेंटेज पर बेस्ड रहता है, तो जो सारा सिलेबस परसेंटेज पर बेस्ड रहता है उसमें परसेंटेज की Fractions होती है जो बार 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 हर एक चैप्टर में यूज करते हैं। तो परसेंटेज की Fractions पर बेस्ड परसेंटेज चैप्टर में काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस बनते हैं, जिसमें से एक क्वेश्चन आज के इस सेशन में देखेंगे। बच्चे स्टेटमेंट थोड़ी सी लेंथी है, ध्यान से देखना पड़ेगा। तीन चार परसेंट वैल्यूज होंगी जिनको, जिनकी Fractions को यूज करना पड़ेगा। तो क्वेश्चन देखते हैं। एग्जामिनर कह रहा है कि यूपीएससी के एग्जाम में the ratio of three subjects maths, reasoning and GS section was eight ratio nine ratio ten. Examiner कह रहा है कि मान लीजिए यूपीएससी का एग्जाम था जिसमें मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश के जो आपके तीन सब्जेक्ट्स थे उनकी वेटेज eight ratio nine ratio ten है। The maximum marks in all these three sections together were eight hundred ten और इन तीनों सब्जेक्ट्स का जो टोटल है that is eight ratio nine ratio ten, यानी कि मैथ्स, रीजनिंग, आगे क्वेश्चन में एग्जामिनर ने क्या दिया है वो आगे पढ़ते हैं, और इंग्लिश, इन इंग्लिश नहीं सॉरी जीएस लिखा हुआ है, तो मैथ्स, रीजनिंग और जीएस ये आपके तीन सब्जेक्ट्स हैं। इनकी वेटेज रेशियो के वाइज बात करें तो that is eight ratio nine ratio ten और एग्जामिनर कह रहा है कि इनके टोटल मार्क्स जो हैं वो आठ सौ दस है, तो रेशियो में टोटल बच्चे आपका बना दस और नौ उन्नीस और आठ सत्ताईस, रेशियो में आपका टोटल बना सत्ताईस यूनिट और सत्ताईस की वैल्यू बच्चे आपकी आठ सौ दस है। तो अगर सत्ताईस यूनिट की वैल्यू आठ सौ दस है तो हम वहां से कह सकते हैं कि बच्चे एक यूनिट की वैल्यू तीस होगी, एक यूनिट की वैल्यू तीस तो बच्चे आठ की वैल्यू दो सौ चालीस, नौ यूनिट की वैल्यू दो सौ सत्तर और जीएस का टोटल दस यूनिट की वैल्यू तीन सौ रहेगा। तो बच्चे इंडिविजुअली हर एक सब्जेक्ट के टोटल मार्क्स मालूम पड़ गए। हमें सब्जेक्ट्स की रेशियो मालूम थी कि इनके जो टोटल मार्क्स हैं इंडिविजुअली वो इस रेशियो में है, और हमें तीनों का कंबाइंड टोटल एट हंड्रेड टेन दिया था, तो रेशियो के टोटल को एट हंड्रेड टेन के साथ हमने इक्वेट किया। वन यूनिट की वैल्यू थर्टी आ गई तो eight units will be eight into thirty, nine units will be nine into thirty और जीएस का total ten units will be ten into thirty. तो हमें हर एक सब्जेक्ट का मैथ्स, रीजनिंग और जीएस का इंडिविजुअल टोटल पता लग गया। आगे एग्जामिनर जो बहुत अच्छी स्टेटमेंट बिल्ड कर रहा है, यहां से शुरू करके यहां तक एग्जामिनर कह रहा है कि if Harsh had gotten, अगर एक स्टूडेंट जो हर्ष है उसने twenty percent more marks in maths, उसने लिए होते मैथ्स में बीस परसेंट ज्यादा मार्क्स, यानी कि जितने भी ऑलरेडी उसके मैथ्स, मैथ्स में मार्क्स आए हैं अगर उससे बीस परसेंट ज्यादा लिए होते 8% more in reasoning, 8% more marks in reasoning and 7.14% more marks in GS। अगर उसने तीनों सब्जेक्ट्स में जितने जितने भी एक्चुअल में मार्क्स लिए उससे इतने इतने और इतने परसेंट ज्यादा लिए होते, देन क्या होता, he must have gotten full marks in all the three subjects. तो उसके तीनों सब्जेक्ट्स में टोटल मार्क्स कंप्लीट होते, तो उसके तीनों सब्जेक्ट्स में जो मार्क्स बनते वो टोटल बनते, जो हमें मालूम है कितना है। तो बच्चे एक्चुअल में, एक्चुअल में उसके कितने मार्क्स आए इंडिविजुअल हर एक सब्जेक्ट में नहीं पता, टोटल कितने बन रहे हैं वो हम निकाल चुके हैं 240, 270 और 300। तो हम मैथ्स, देन रीजनिंग और देन जीएस की अगर बात करें तो मैथ्स, रीजनिंग और जीएस में ध्यान से देखिए, एग्जामिनर मैथ्स के बारे में कह रहा है कि अगर उसने 20% ज्यादा मार्क्स लिए होते तो बच्चे 20% की फ्रैक्शन 1/5 आपको मालूम है, 20% की फ्रैक्शन 1/5 का मतलब 1 आउट ऑफ 5 और 1/5 मोर है तो 1 मोर इन 5, यानी कि एग्जामिनर कह रहा है कि अगर उसके मैथ्स में 5 मार्क्स आए तो 5 से अगर एक ज्यादा ले लेता तो टोटल बन जाते, यानी कि उसके एक्चुअल में मैथ्स में 5 आए और टोटल क्या होता, 5 से एक ज्यादा। उसी तरह से 8% मोर इन रीजनिंग, 8%, अब 8 क्या है, 8% इज आठ बटे सौ, टू बाई ट्वेंटी फाइव। तो बच्चे 8% की फ्रैक्शन आपकी दो बटे पच्चीस, तो दो बटे पच्चीस ज्यादा का मतलब कि अगर 25 लिए एक्चुअल में तो 2 ज्यादा यानी कि 27 टोटल बन जाते। और इसी तरह से रीजनिंग में और जीएस में 7.14% कहा गया है और 7.14% होता है बच्चे एक बटे चौदह, वन बाय फोर्टीन। तो वन बाय फोर्टीन मोर का मतलब कि अगर 14 मार्क्स एक्चुअल में लिए, एक ज्यादा से टोटल बन जाता, दैट इज 15। तो बच्चे रेशियो में हमें मैथ्स, रीजनिंग और जीएस तीनों सब्जेक्ट्स में पता लग गया उसके कि एक्चुअल में कितने मार्क्स आए और टोटल क्या होने थे। लेकिन वो टोटल एक्चुअल में हमें पता है कि 6 की वैल्यू 240 है, 27 की वैल्यू 270 है, 15 की वैल्यू 300 है। तो बच्चे अगर 6 की वैल्यू 240 तो 40 गुना, तो 5 की वैल्यू 40 गुना बन जाएगी 200। 27 की वैल्यू 270 10 गुना, तो 25 की वैल्यू बन जाएगी 10 गुना करके 250, उसके रीजनिंग में 250, और 15 की वैल्यू 300 है 20 गुना, तो 14 की वैल्यू 20 गुना हो जाएगी 280। तो उसके हर एक सब्जेक्ट में इंडिविजुअली कितने मार्क्स आए, मैथ्स में 200, रीजनिंग में 250 और जीएस में 280। एग्जामिनर ने पूछा है कि उसके तीनों सब्जेक्ट्स में टोटल क्या है, तो 200 प्लस 250 प्लस 280 आपका आंसर आ जाएगा 730 मार्क्स। तो उसके तीनों सब्जेक्ट्स में टोटल जो मार्क्स बने दैट इज सेकंड ऑप्शन 730। तो ये बच्चे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कह सकते हैं, डेफिनेटली मतलब इजी क्वेश्चन नहीं है, थोड़ा मॉडरेट से डिफिकल्ट की तरफ का क्वेश्चन है और थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है। इसमें कैलकुलेशंस बहुत ज्यादा है, इसमें थोड़ा सा ज्यादा अच्छे से समझना पड़ेगा। इसमें आपको जो percentage Percentage वैल्यूज दी हुई हैं उनकी Fractions अच्छे से याद होनी चाहिए, तो आप इस क्वेश्चन को थोड़ा इजीली कर सकते हैं। यूपीएससी लेवल का क्वेश्चन है। आगे जो हमारे यूपीएससी के एग्जाम्स है, 2023 अभी हो रहा है, 2024 है, 25 है, तो आप जब भी 2023, 4 या 5 में अपीयर हो रहे हैं सीसेट में इस तरह के क्वेश्चंस आप डेफिनेटली देखेंगे। 2022 का एग्जाम देख सकते हैं, 21 का एग्जाम देख सकते हैं, तो वहां से एक आपकी एक्सपेक्टेशन बनेगी। मतलब एक्सपेक्टेशन तो नहीं बनेगी, लेकिन आपको आइडिया जरूर लगेगा कि 2023 में आप किस तरह के क्वेश्चंस देखोगे। तो ये उनमें से एक क्वेश्चन है। इसी तरह के क्वेश्चंस लेकर हम अगले सेशंस में भी मिलेंगे बच्चे। Thank you.